Now hello everyone, स्वागत है आप सभी प्यारे साथियों को supercoaching bihar by Testbook पर। उम्मीद आशा कि आप सभी लोग स्वस्थ मस्त और बिल्कुल ज़बरदस्त होंगे। तो जितने प्यारे दोस्त हैं, जितने प्यारे साथी हैं, फटाफट से एक बार सेशन में आ जाएंगे। आज का सेशन आप सभी प्यारे दोस्तों के लिए आप बहुत ही इम्पोर्टेंट होने वाला है और ख़ासकर आप सभी प्यारे दोस्तों को मैं बता दूं कि इतना महत्वपूर्ण सेशन जो आप मिस नहीं कर सकते किसी भी स्थिति और किसी भी परिस्थिति में। चूँकि कारण है इसका, कहोगे सर क्या कारण है? बिहार सचिवालय सहायक, जी हाँ, बिहार सचिवालय सहायक की हम लोग चर्चा कर रहे हैं और बिहार सचिवालय सहायक 2020 पीटी प्लस मेंस, मेंस उन लोगों के लिए, देखिए तैयारी तो धीमे शून्य से शिखर तक ही होती है, आप भी जानते हैं। ये तैयारी उन लोगों के लिए है जितने प्यारे दोस्त हैं, सभी को नमस्कार है, नमस्कार है पम्मी जी, बहुत बहुत स्वागत है, बहुत बहुत अभिनंदन है। जैसा कि आप सभी लोग जानते हैं कि बिहार एसएससी सीजीएल का एक पेपर अभी कैंसिल हुआ था, जो तेईस तारीख का था, तेईस दिसंबर का फर्स्ट शिफ्ट वाला, वो कैंसिल हुआ था, तो उसका री एग्ज़ाम है, बाकी मेंस की तैयारी है। तो संपूर्ण जीके जीएस भाग टेस्ट मॉक टेस्ट नंबर दस, रणनीति तीस दिनों की चल रही है शून्य से शिखर तक, और वादा है आप सभी से कि आप सभी को एग्ज़ाम में पूरी पूरी चीज़ें मिलेंगी, पूरी पूरी क्लास मिलेगी, बस आपको लगातार मेरे साथ जुड़ना होगा, लगातार पढ़ना होगा। प्रिया जी बहुत बहुत स्वागत है, बहुत बहुत अभिनंदन है सभी प्यारे दोस्तों का, सभी प्यारे साथियों का। टॉपिक ऑफ द डे आप सब सभी को पता होना चाहिए कि एमसीक्यू हम कर रहे हैं, किसके एमसीक्यू हैं आपको पता है, जीके जीएस के, जिसमें हम कवर करते हैं हिस्ट्री का पोर्शन, जिसमें कवर करते हैं पॉलिटी का, ज्योग्राफी का, इकोनॉमिक्स का, जनरल साइंस भी रहता है, आ, बिहार जीके भी हम लगा देते हैं, कई बार आप लोगों ने देखा होगा, कुछ स्टैटिक पोर्शन भी रहता है आप सभी के लिए, ठीक है। साथ ही साथ में करंट अफेयर्स के भी क्वेश्चन रहते हैं। तो ओवरऑल कंप्लीट जीके जीएस का सेशन रहता है आप सभी प्यारे दोस्तों के लिए। तो सभी प्यारे दोस्तों का बहुत बहुत स्वागत और अभिनंदन है। जैसा कि आप सभी लोग देख पा रहे होंगे, मोटिवेशन क्या कह रहा है आज आप सभी के स्क्रीन पर। मोटिवेशन कह रहा है, अगर हारने से डर लगता है, अगर हारने से डर लगता है तो जीतने की इच्छा कभी मत रखना। अगर आप ये सोचेंगे यार मेरा सिलेक्शन होगा नहीं होगा, होगा नहीं होगा, मैं तैयारी करूं नहीं करूं, तो इसका कोई भी अर्थ नहीं है। आपको कॉन्फिडेंट होना है और कहना है I can do it, we can do it, हम कर सकते हैं, मैं कर लूँगा, मैं ये करके दिखाऊंगा, तो हर हाल में होगा। भैया निहाल बहुत बहुत स्वागत है, रितेश जी, सौम्या, महाकाल, निधि, अपर्णा, सभी को नमस्कार है। बहुत राधे राधे भैया, सभी लोगों को राम राम है। फटाफट से आ जाओ। नमस्कार नमस्कार नमस्कार। जितने प्यारे बच्चे हैं और जो, <clears throat> जो भी प्यारे बच्चे पहले दिन जुड़ रहे हों, उन सभी प्यारे दोस्तों को जीके बाय राघव सर इस टेलीग्राम से जुड़ जाना होगा। क्लियर? फटाफट से आ जाइए। आज के लिए आप सभी के सामने कुछ नया है, सिलेक्शन से प्यार सेल, मतलब मोहब्बत के लिए। अब जैसे कि आप जान रहे हैं मोहब्बत का सप्ताह चल रहा था, तो सिलेक्शन से प्यार मतलब कहने का, अगर आपको देखो सफलता मिल जाएगी तो ऑब्वियस सी बात है कि सब कुछ मिल जाएगा, एवरीथिंग मिल जाएगा। जो लोग तुम्हें भूल गए होंगे वो लोग भी तुम्हें याद करने लगेंगे, सब कुछ आपके पास आ जाएगा। जल्दी से बताओ हाँ या ना, जल्दी से बोलो। प्रिया इससे जुड़ जाओ भैया, इससे जुड़ जाओ प्रिया, ठीक है। और जो भी आपसे पूछे उसे बता भी देना, ठीक। हाँ, इससे जुड़ जाओ तुरंत ही, ठीक है। सभी को नमस्कार है। तो तेरह तारीख और चौदह तारीख, मतलब आज और कल, बहुत बड़ा डिस्काउंट आप सभी के लिए दिया जा रहा है। जैसा कि आप देख पा रहे हैं Bihar SSC PT plus mains, तो ये बेसिकली मेंस का है। बिहार एसएससी सीजीएल नब्बे परसेंट प्लस दस परसेंट, मतलब सौ परसेंट में नब्बे परसेंट तो घटा ही दो, पर जो बचा रहा उसका भी दस परसेंट माइनस करके। साथ में टेस्ट मॉक मॉक टेस्ट भी फ्री दिया जा रहा है, मॉक टेस्ट भी फ्री है, जिसकी प्राइस वैल्यू एक हज़ार नौ सौ निन्यानवे रुपये थी, वो मात्र और मात्र टू सिक्सटी नाइन में मिलेगा छः छः सॉरी तीन महीने के सब्सक्रिप्शन के लिए। कितने महीने? तीन महीने के सब्सक्रिप्शन के लिए। कूपन कोड याद रखिए राघव, कूपन कोड क्या याद रखना है? राघव, R A G H A V. तो वो भी याद रखिएगा, श्लोक भी, रघुपति राघव राजा राम पतित पावन सीताराम। कहाँ से इनरोल कर पाएंगे आप अपने आप को इसमें? तो आपको टेस्टबुक testbook डॉट कॉम पर जाना होगा, या दूसरा ऑप्शन है मेरे दोस्त इनरोल करने का, टेस्टबुक के ऐप से अपने आप को इनरोल कर पाएंगे, टेस्टबुक के ऐप से अपने आप को इनरोल कर पाएंगे। तो डू फास्ट सभी लोग हरी अप। ये सेल सिर्फ आज और कल है, जिसमें आप देखिए मॉक टेस्ट भी मिल रहा है और तीन महीने का पूरा बिहार एसएससी सीजीएल का क्लास भी मिल रहा है। क्लियर? जल्दी से आ जाइए। आज का पहला क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर ये रहा, बताने की कोशिश की जाए। क्लाउडेड लेपर्ड के लिए भारत का पहला समर्पित वन्य जीव पार्क स्थित है असम में, मिजोरम में, लद्दाख में या त्रिपुरा में? फटाफट से बताओ। बीस सेकंड दूंगा मैं हर एक सवाल के लिए। टाइमिंग बता दीजिए, टाइमिंग किस चीज़ की बाबू? क्लास की टाइमिंग, मेरी टाइमिंग है चार बजे, डेली चार बजे क्लास होता है मेरा। सिन्हा साहब आप इससे जुड़ जाइए, अमन जी आप इससे जुड़ जाइए पहले। देखिए इससे आप जुड़ जाएंगे तो आपको लाभ हो जाएगा, पीडीएफ भी मिल जाएगा, क्लास भी नहीं पूछनी है, यहीं पर आपको लिंक भी आ जाएगा, ठीक है। जितने प्यारे दोस्त हैं, चलिए तो करेक्ट और राइट आंसर क्या होगा? Tripura will be the right answer of the question. क्या राइट आंसर हो जाएगा? Tripura will be the right answer of the question, ठीक है। सभी को नमस्कार है, सभी को नमस्कार है। फटाफट से आ जाओ। अगर आपको याद हो हेमिस, हेमिस नेशनल पार्क जो है, हेमिस नेशनल पार्क जो है मेरे दोस्त, मेरे प्यारे साथी, ये भारत का सबसे बड़ा नेशनल पार्क है इन टर्म्स ऑफ एरिया, क्षेत्रफल की दृष्टि से सबसे बड़ा नेशनल पार्क है। असम में ही स्थित है Kaziranga national park. Kaziranga national park जो किसके लिए फेमस है आपको पता है, एक सींग के गेंडे के लिए फेमस है। असम में ही स्थित है मानस, मानस नेशनल पार्क जो बेसिकली एलिफेंट्स के लिए बहुत ही फेमस है। किसके लिए? एलिफेंट के लिए बहुत ही फेमस है। बोलो बात क्लियर। नेक्स्ट आ जाओ। भारत और चीन ने पंचशील के सिद्धांत की घोषणा कब की थी बताइए? 1948, 1952, 1954, 1957। फटाफट से बताओ कब की गई थी। बहुत बेहतर बेहतर बेहतर, सभी को नमस्कार है, नमस्कार है, नमस्कार है। आते जाइए सभी लोग, पूजा, अकबर, मोनू, सभी को नमस्ते। जल्दी से बताओ, सबसे छोटा साउथ बटन अंडमान निकोबार में, वेरी गुड। तो करेक्ट और राइट आंसर क्या हो जाएगा? 1954 में हुआ था पंचशील समझौता। ये सवाल ऐसे भी बन सकता है कि पंचशील समझौता किन दो देशों के बीच हुआ था। पंचशील समझौता या पंचशील सिद्धांत भी कहते हैं, किनके बीच हुआ था? तो आप कहोगे India and China, India and China के बीच में। किसके बीच में? इंडिया एंड चाइना के बीच में। उन्नीस सौ बावन में क्या आया था? तो याद रखिएगा community development programme, community development development programme की शुरुआत की गई थी। कम्युनिटी डेवलपमेंट प्रोग्राम की शुरुआत की गई थी। महात्मा गांधी की मृत्यु पर किसने कहा हमारे जीवन से प्रकाश चला गया? लॉर्ड माउंटबेटन, जवाहरलाल नेहरू, राजेंद्र प्रसाद और सर्वपल्ली राधाकृष्णन। फटाफट से बताओ, सर्वपल्ली राधाकृष्णन। नमस्कार नमस्कार, सभी को नमस्ते है। आंसर दीजिए भाई, किसने कहा था आपको बताना है, जल्दी से बोलो, जल्दी से बोलो, फटाफट से बताओ भाई। What is the right answer of the question? तो आप क्या कहेंगे? याद रखिएगा पंडित जवाहरलाल नेहरू ने कहा था हमारे जीवन से प्रकाश चला गया। ठीक है, राजेंद्र प्रसाद जी को आप सभी लोग जानते ही हैं। क्या जानते हैं कि देश के पहले राष्ट्रपति थे और 10 वर्षों तक लगातार राष्ट्रपति रहे। सर्वपल्ली राधाकृष्णन को भी आप जानते हैं, देश के उपराष्ट्रपति थे, पहले उपराष्ट्रपति थे और लगातार ये भी 10 वर्षों तक उपराष्ट्रपति रहे। बोलो हाँ या ना। हालांकि उपराष्ट्रपति दो लोग रहे हैं, एक लोग और भी हैं, हामिद हामिद अंसारी, हामिद अंसारी भी उपराष्ट्रपति रहे हैं दस वर्षों तक, इस बात को याद रखिएगा। कितने वर्षों तक रहे थे उपराष्ट्रपति? दस वर्षों तक रहे थे, इस बात को ध्यान रखना। लेकिन ये पहले ऐसे व्यक्ति थे, ठीक है, और इन्हीं की याद में क्या मनाते हैं, तो आप कहोगे टीचर्स डे सेलिब्रेट किया जाता है पाँच सितंबर को। कब मनाते हैं? पाँच सितंबर को। नेक्स्ट आओ अनु, बहुत बहुत स्वागत है। भारत का पहला परमाणु संयंत्र शुरू हुआ उन्नीस सौ छप्पन, उन्नीस सौ साठ, उन्नीस सौ बासठ और उन्नीस सौ उनहत्तर। कब शुरू हुआ था बताइए, फटाफट से बोलो भाई। बहुत बढ़िया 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 बढ़िया। तो याद रखिएगा कब शुरू हुआ था, जल्दी से बताइए। उन्नीस सौ उनहत्तर में, नाइनटीन सिक्सटी नाइन में। यहीं पर किसकी स्थापना हुई थी, जल्दी से बताओ। इसरो की भी स्थापना यहीं पर हुई थी, इंडियन स्पेस रिसर्च ऑर्गेनाइजेशन, जिसका हेडक्वार्टर क्या है, तो आप कहोगे बेंगलुरु है। क्या है? बेंगलोर है। बोलो हाँ या ना। नाइनटीन सिक्सटी नाइन में ही एक काम हुआ था, भारत में पहली बार बैंकों का या चौदह बैंकों का राष्ट्रीयकरण किया गया था, नेशनलाइजेशन किया गया था। क्या किया गया था? राष्ट्रीयकरण किया गया था, या कहोगे नेशनलाइजेशन किया गया था नाइनटीन सिक्सटी नाइन में ही। नाइनटीन सिक्सटी टू तो सभी को पता है, इंडो चाइना वॉर हुआ था, इंडो चाइना वॉर हुआ था। और भारत में यहाँ पर आर्टिकल थ्री फिफ्टी टू का इस्तेमाल करते हुए नेशनल इमरजेंसी भी इम्पोज की गई थी, नेशनल इमरजेंसी भी इम्पोज की गई थी, इस बात को याद रखिएगा, या आप कह सकते हो लागू की गई थी, ठीक है। उन्नीस सौ छप्पन में क्या हुआ था, जीवन के साथ भी जीवन के बाद भी एल आई सी की स्थापना हुई, और एल आई सी का हेडक्वार्टर क्या है, तो आप कहोगे बॉम्बे है। क्या कहोगे? बॉम्बे। नेक्स्ट, अखिल भारतीय सेवा नहीं है, कौन सी है जो अखिल भारतीय सेवा का हिस्सा नहीं है, बताइए। अखिल भारतीय सेवा कौन सी नहीं है, फटाफट से बोलो। और ज्योग्राफी का क्लास स्टार्ट हो गया है, आपको मैं सूचित करना चाहता हूँ ये बात कि ज्योग्राफी का क्लास स्टार्ट हो चुका है। तो जितने प्यारे दोस्त हैं, जितने प्यारे साथी हैं, सुबह दस बजे ज्योग्राफी पढ़ने आ सकते हैं फॉर बिहार ऑल एग्जाम्स। शून्य से शिखर तक का क्लास है, पढ़ के देखिए, जब अच्छा लगे तब पढ़िएगा, ठीक है। हाँ, पढ़ के देखिए, पूरा ज्योग्राफिकल है, पूरा मैप से पढ़ाएंगे। थ्योरी आप जो भी लिखवाएंगे वो आपको स्वयं लिखनी होगी, और पेन और नोटबुक लेके बैठिएगा, पेन और नोटबुक लेके बैठिएगा, तभी ज्योग्राफी का क्लास पढ़ पाइएगा, ठीक है। हाँ, फटाफट से बता दो। हाँ, जितने प्यारे दोस्त हैं, और सभी लोग एक बार सेशन को लाइक और शेयर भी कर दो। करेक्ट और राइट आंसर क्या हो जाएगा? भारतीय राजस्व सेवा, जिसे हम कहते हैं Indian revenue services, Indian revenue services कहा जाता है।
क्या कहते हैं? रेवेन्यू सर्विसेज जो है ये ऑल इंडिया सर्विसेज का पार्ट नहीं है। बाकी आईएएस, आईपीएस और आईएफएस ये तीनों की तीनों all India all India services का हिस्सा है, इस बात को याद रखिएगा। क्लियर? चलो, और वन संरक्षण अधिनियम कब पेश किया गया? 1972 में, 1976 में, 1980 में, 1982 में। और वन संरक्षण अधिनियम कब आया था आपको बताना है, जल्दी से बताओ। और वनों को हमें प्रोटेक्ट करना है, इस बात को बताना है। एलाइड सर्विस का मतलब होता है जो बहुत ज़्यादा पिछड़े क्षेत्र होते हैं, जो पहाड़ी क्षेत्र होते हैं जहाँ जनजातियाँ निवास करती हैं, ऐसे कुछ क्षेत्र। ठीक है मोनू भैया, क्लियर बात। जैसे अपने झारखंड में है, ऐसे ऐसे गांव हैं जो ऊंचे ऊंचे टीलों पर हैं, पहाड़ों के बीच में हैं, पहाड़ियों की छोटी छोटी बीच में हैं, घाटियों में हैं, जनजाति निवास करती है, that is the allied sector. ठीक है, तो करेक्ट और राइट आंसर क्या हो जाएगा? 1980 में आया था वन संरक्षण अधिनियम। ये जो 1982 कह रहा है कोई, 76 कह रहा है, वो भैया गलत है। ठीक है, हाँ हाँ, पर्यावरण अधिनियम जरूर था वहाँ। क्या था जल्दी से बताओ, फटाफट से बोलो। बढ़िया बढ़िया बढ़िया, चलो नेक्स्ट आ जाओ। आगे कह रहा है भारतीय नौवहन की प्रथम महिला के रूप में किसे जाना जाता है? उषा मेहता को, बसंती देवी को, अरुणा आसिफ अली और सुमति मोरारजी। देखिए अरुणा आसफ अली जो है ना, ये बेसिकली भारत छोड़ो आंदोलन से संबंधित है। तो आप कहोगे he quit India movement, he is related to quit India movement, quit India movement, Bharat छोड़ो आंदोलन से संबंधित है। ये वही भारत छोड़ो आंदोलन है जो 9 अगस्त 1942 को महात्मा गांधी ने स्टार्ट किया था, या you can say Gandhi ji ने स्टार्ट किया था फ्रॉम बॉम्बे। कहाँ से? बॉम्बे से। उसमें इन्होंने एक सक्रिय भूमिका निभाई थी। भारतीय नौवहन की पहली महिला जो जानी जाती है उनका नाम क्या है? सुमति मोरारजी। क्या नाम है? सुमति मोरारजी। बोलो यस और नो, क्या नाम है भैया जी? सुमति मोरारजी। बोलो बात क्लियर है? फटाफट से बता दो। बढ़िया बढ़िया बढ़िया। और एक बार सभी लोग सेशन को लाइक भी कर दें, ठीक है, जितने प्यारे दोस्त हैं। भारत में पहला हाथी अभ्यारण्य कहाँ, कौन सा है या कहाँ स्थित है, बताइए। हाथी हाथी अभ्यारण्य कहाँ पर है? Anamudi tiger reserve, sorry Anamudi हाथी रिजर्व, मतलब कहने का Anamudi elephant reserve, Garo Garo hills हाँ हाथी रिजर्व, मयूरभंज हाथी रिजर्व और सिंह भूमि हाथी रिजर्व। सिंह भूमि ये कहाँ पड़ता है? झारखंड में। बोलो हाँ या ना, झारखंड में पड़ता है ना ये।
बोलो यस और नो। यहाँ पर हाथी रिजर्व है, इस बात को याद रखिएगा। क्या है यहाँ पर? हाथी रिजर्व है। मयूरभंज जो है ये पड़ता है उड़ीसा में, यहाँ हाथी रिजर्व नहीं है, लेकिन याद रखिएगा मयूरभंज है, रिजर्व है, इस बात को याद रखेंगे। करेक्ट और राइट आंसर क्या हो जाएगा? सिंह भूमि, ठीक है, सिंह भूमि नहीं है, सिंह भूम है, ठीक है। हाँ, आगे कह रहा है लोधी वंश का अंतिम शासक कौन था? बहलोल लोधी, सिकंदर लोधी, दौलत खान लोधी और इब्राहिम लोधी। बताइए लोधी वंश का अंतिम शासक कौन था, आप सभी को बताना है। देखें कितने प्यारे बच्चे आंसर देंगे, बेहतर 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 बेहतर, बताइए फटाफट से। तो याद रखिएगा लोधी वंश में कुल मिला के तीन शासक ही हुए हैं। सबसे पहला जो संस्थापक था उसका नाम था बहलोल लोधी, आप देख भी पा रहे होंगे स्क्रीन पर है। दूसरा इसका बेटा हुआ जिसका नाम था निज़ाम खान, पर जब ये गद्दी पर बैठा तो इसने अपना नाम रखा सिकंदर लोधी। नाम क्या रखा? सिकंदर लोधी। और निज़ाम खां का बेटा था जिसका नाम था इब्राहिम। इब्राहिम जब ये गद्दी पर बैठा तो ये इब्राहिम लोधी कहलाया। क्या कहलाया? इब्राहिम लोधी कहलाया। और यही अंतिम शासक था, याद रखिएगा, जिसकी हत्या कर दी गई थी पानीपत के पहले युद्ध में। पानीपत या कह सकते हो first battle of Panipat, first battle of Panipat कब हुआ था? तो याद रखिएगा 1526 में। किसके बीच हुआ था? तो बाबर और इब्राहिम लोदी के बीच, बाबर और इब्राहिम लोदी के बीच, जिसमें इब्राहिम लोदी हार गया था और बाबर ने इसकी क्या कर दी थी? तो हत्या कर दी थी। और भारत में बाबर ने 1526 में ही मुगल वंश की नींव रखी थी। किसकी नींव रखी? मुगल वंश की नींव रखी थी। क्या रखी थी? मुगल वंश की नींव रखी थी, इस बात को याद रखिएगा। क्लियर भैया? नमस्कार नमस्कार सभी को, नमस्ते है बाबू, सभी को नमस्ते है। कल आपने अगर बीपीएससी का पेपर देखा हो तो यहाँ पर एक क्वेश्चन था सेकंड बैटल ऑफ पानीपत से, ठीक है। तो याद रखिएगा सेकंड बैटल ऑफ पानीपत किसके बीच हुआ था? हेमू और अकबर के बीच, ठीक है। बहुत बढ़िया, बहुत शानदार, ठीक है। दौलत खान लोधी चाचा था, ठीक है, ठीक है, कौन था? चाचा था, याद रखिएगा। भारत की जनसंख्या वृद्धि के संबंध में किस वर्ष को महान विभाजक या विभाजन वर्ष के रूप में जाना जाता है? 1921, 1936, 1947 और 1971। महान विभाजक वर्ष किसे कहते हैं?
महान विभाजक वर्ष किसे कहते हैं? मोनू भैया कल एक क्वेश्चन था ना पॉलिटी का, ऐसा कोई सवाल मोनू मेरे दोस्त जो आपको ना कराया गया हो क्लास में। करमवीर भैया खुश रहिए, आशीर्वाद आशीर्वाद। और भाई देखो क्लास में लगभग हाफ सेंचुरी बच्चे हैं, लाइक की संख्या बहुत कम है, तो एक निवेदन है आप लोगों से, सभी लोग एक बार लाइक की संख्या को जरूर पूरा बढ़ाएं और हाफ सेंचुरी को ले की तरफ लेके जाएं। चलो तो एक बात याद रखिएगा और ध्यान रखिएगा, भारत में अगर मैं बात करूं महान विभाजक वर्ष क्या है जनसंख्या के दृष्टिकोण से, देखिए 1911 से लेकर के 1921 का जो दशक था, ये जो दशक था, इस दशक में हुआ क्या कि भारत की जो ग्रोथ थी, पॉपुलेशन ग्रोथ जो थी वो बहुत ही कम थी, कम इन द मीन्स नेगेटिव थी, माइनस का 0.31%, जिस वजह से अंग्रेजों ने यहाँ एक <laughs> 1921 को नाम दिया great dividing year, great dividing year ये नाम दिया था, महान विभाजक वर्ष। क्लियर बात? अच्छा, तो अगर यहाँ सबसे कम पॉपुलेशन ग्रोथ हुई थी तो करेक्ट और राइट आंसर क्या है? 1921। तो सर ऐसा भी तो कोई समय आया होगा कि जब पॉपुलेशन सबसे ज़्यादा बढ़ी हो, बोलो हाँ या ना। तो याद रखिएगा 1961 से लेकर के 1971 का जो समय था, ये वाला जो दशक था, यहाँ सबसे ज़्यादा ग्रोथ हुई थी पॉपुलेशन में। यहाँ का जो ग्रोथ रेट था बाबू वो 24.80% था, ठीक है। जिस वजह से आपको पता है इंदिरा गांधी ने नसबंदी जैसे प्रोग्राम शुरू किए थे, अगर आपको याद हो, ठीक है। पहले तो प्यार से किए और बाद में नहीं जो प्यार से माना उनको जबरदस्ती भी नसबंदी जैसी चीज़ों से गुजरना पड़ा था, ठीक है। हाँ, ज्योग्राफी तो मैं करा ही रहा हूँ। और मोनू भैया अभी पता क्या है, अभी 4 बजे जो है ये वाला क्लास है, ये क्लास हम लोग फंडामेंटल ड्यूटी तक पढ़ चुके हैं थ्योरी, ठीक है। और उधर सुबह ज्योग्राफी थ्योरी शुरू हो गई है। जैसे ही इसका पीटी खत्म होगा, इसका बिहार एसएससी सीजीएल का 5 तारीख को, फिर हम थ्योरी शुरू कर देंगे 4 बजे पॉलिटी की। तो सुबह ज्योग्राफी, दोपहर में पॉलिटी और शाम को एमसीक्यू जबरदस्त वाला, ठीक है। आगे आ जाओ, national centre of organic farming में है, कहाँ पर है बताइए? National centre of organic farming कहाँ पर स्थित है? ऑप्शन है Nagpur, Kochi, Ghaziabad, Gangtok. National centre of organic farming स्थित है गाजियाबाद में। कहाँ पर स्थित है बाबू? गाजियाबाद में स्थित है, इस बात को याद रखिएगा, ठीक है।
अच्छा ठीक है दोस्तों, ठीक है मोनू जी, ठीक है, ठीक है, क्लियर। गाजियाबाद। नेक्स्ट आ जाओ, संविधान के किस अनुच्छेद के तहत राष्ट्रीय आपात काल की उद्घोषणा राष्ट्रपति के द्वारा की जाती है या राष्ट्रपति कर सकता है? तीन सौ बावन, तीन सौ छप्पन, तीन सौ साठ और तीन सौ बारह। बताओ फटाफट से, सभी प्यारे साथी बताएंगे, जितने प्यारे दोस्त हैं। बढ़िया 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 बढ़िया, बेहतरीन, एकदम झमझम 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 करते हुए आंसर दिया करिए, लगा करे कि हाँ एकदम एकदम एक्टिव हैं आप लोग। सी को लॉक किया जाए, यहाँ सी को लॉक करोगे, इसमें तो फाइनेंशियल इमरजेंसी बताया गया है जी, और आज तक भारत में कभी फाइनेंशियल इमरजेंसी तो लगी नहीं है। बोलो हाँ या ना। वित्तीय आपातकाल लगा है? नहीं, ठीक है। इसमें राष्ट्रपति शासन है, प्रेसिडेंशियल रूल है। क्या है इसमें? प्रेसिडेंशियल रूल है। बोलो हाँ या ना। राष्ट्रपति शासन में है इसमें, ठीक है। इसमें क्या बताया गया है? नेशनल इमरजेंसी को बताया गया है, जो राष्ट्रपति क्या करेंगे? डिक्लेयर करेंगे। कितने बार डिक्लेयर हो चुकी है तो आप सभी को पता है। राष्ट्रीय आपातकाल कितने बार लागू हो चुका है? तो कहोगे तीन बार। क्यों लागू होता है? सबसे पहला, या तो एक वॉर की स्थिति हो, युद्ध की स्थिति हो। देखो 62 में वॉर हुआ था, 71 में वॉर हुआ था। दूसरा होता है इन इंटरनल एग्रेशन, मतलब आंतरिक अशांति हो, तो 75 में क्या थी? आंतरिक अशांति थी, थी या नहीं थी? और तीसरा क्या है? तो कहोगे क्या, सैन्य सशस्त्र विद्रोह, जिसे बोलते हैं आर्म्ड रेबेलियंस, ठीक है, सशस्त्र विद्रोह, याद रखिएगा। तो तीन ये वो समय है जब भारत में नेशनल इमरजेंसी इंपोज की गई थी। राष्ट्रपति शासन सिर्फ और सिर्फ राज्य में लगता है। कब लगता है राज्य में? जब राज्य जो है वो संविधान को फॉलो नहीं करता, या कह सकते हो संविधान का, कॉन्स्टिट्यूशन का उल्लंघन करता है। क्या करता है? उल्लंघन करता है, ऐसी स्थिति में किया जाता है। बोलो बात क्लियर? चलिए नेक्स्ट आ जाओ, A will be the right answer. निम्नलिखित में से किस मठ को गोल्डन नामगे लहात्से के नाम से जाना जाता है? हेमिस मठ को, तवांग मठ को, बोमडिला मठ को या नामद्रोंगलिंग मठ को? देखो तवांग और बोमडिला ये दोनों तो पढ़ते हैं आपके अरुणाचल प्रदेश में, ठीक है। कहाँ पढ़ते हैं? अरुणाचल में। हेमिस जो पढ़ता है वो पढ़ता है लद्दाख में। कहाँ पढ़ता है? लद्दाख में। तो जो नाम पूछा है ना गोल्डन नामगे लहात्से, ये नाम दिया गया है तवांग मठ को। और तवांग कहाँ पर है? तो आप कहोगे अरुणाचल प्रदेश में। कहाँ पर है? अरुणाचल प्रदेश में।
और पूरे पूर्वोत्तर भारत की अगर मैं बात करूं, जो नॉर्थ ईस्ट स्टेट्स हैं, नॉर्थ ईस्ट स्टेट्स जो हैं, उन स्टेट्स में बात करूं अगर जो सेवन सिस्टर्स हैं, उन सेवन सिस्टर्स में सबसे ज़्यादा क्षेत्रफल वाला, सबसे अधिक क्षेत्रफल वाला राज्य कौन सा है? तो आप कहोगे अरुणाचल प्रदेश। और अरुणाचल प्रदेश की जो पॉपुलेशन डेंसिटी है, क्या है? जो पॉपुलेशन डेंसिटी है, पॉपुलेशन डेंसिटी जो है वो कितनी है? तो आप कहोगे गुरुजी पॉपुलेशन डेंसिटी इसकी, हाँ भैया जी, तो कहो गुरुजी सबसे कम सत्रह लोग रहते हैं एक स्क्वायर किलोमीटर में, मात्र सत्रह लोग। कितने लोग रहते हैं जी? मात्र सत्रह लोग रहते हैं। सवाल बन सकता है, याद रहिए। वंदना जी बहुत बहुत स्वागत है, नमस्ते बाबू नमस्ते। अच्छा, कोई ऐसा बालक है क्लास में जो इससे नहीं जुड़ा, इस वाले, इस टेलीग्राम से? अगर नहीं जुड़ा है तो जुड़ जाओ, ठीक है। चलो आगे आओ। कह रहा है फिनिक्स, फिनिक्स फॉर्म की स्थापना किसने की थी? जल्दी से बताओ कहाँ की थी, ये भी बताओ। विनोबा भावे, अरविंदो घोष, महात्मा गांधी और इनमें से कोई नहीं। फटाफट से बोलो तुम्हारे दोस्त। बहुत बढ़िया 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 बढ़िया। हाँ देखिए आप सभी लोग, चांदनी बहुत बहुत धन्यवाद इसके लिए। देखिए आप लोग पढ़ रहे हैं और एक बिटिया ने लिखा है कि सर आपने जो आ, सिद्धि में क्वेश्चन करवाए थे उससे काफ़ी क्वेश्चन बीपीएससी में आया, मैंने बिना प्रिपरेशन के काफ़ी क्वेश्चन अटेम्प्ट किया। Thank you for thank you sir for best content. समझ गए ना भैया? तो चांदनी जी मैं एक बात कहूँगा, अगर आप भी इससे नहीं जुड़ी हैं तो इससे जुड़ जाएं, ठीक है। मुझे पता है कि बच्चे मुझे ढूंढते ढूंढते बहुत आएंगे, क्योंकि मैंने कभी बच्चों के लिए मतलब कोई कॉम्प्रोमाइज़ नहीं किया कंटेंट के साथ में, तो मुझे पता है कि बच्चे ढूंढते ढूंढते आएंगे। तो जितने प्यारे साथी हैं इससे नहीं जुड़े हैं फटाफट से जुड़ते रहें। और आप लोग ज़रूर अगर कोई बच्चा पूछे राघवेंद्र सर को कहीं पर भी तो ज़रूर बता दें कि भैया राघवेंद्र सर यहाँ पढ़ाते हैं। तो महात्मा गांधी ने की थी, इसका आंसर इतनी देर में, और कहाँ की थी? तो साउथ अफ्रीका में की थी। कहाँ की थी? तो साउथ अफ्रीका में की थी, दक्षिण अफ्रीका में। कहाँ की थी भाई? साउथ अफ्रीका में, ठीक है। विनोबा भावे को तो जानते ही हो। भूदान आंदोलन याद आया? भूदान आंदोलन नहीं याद आया? आ जाएगा। व्यक्तिगत सत्याग्रह याद आया? व्यक्तिगत सत्याग्रह बोलो जल्दी से, या व्यक्तिगत आंदोलन भी इसे कहते हैं, 1940 का। किसने शुरू किए थे? विनोबा भावे नहीं किए थे।
ठीक है, अच्छा हाँ हाँ हाँ, नहीं भैया जो ढूंढ रहा हो उसे ज़रूर बताएं आप लोग, हैं ज़रूर बताया करें, है ना। हाँ, जिससे उसको भी थोड़ी तसल्ली मिल जाएगी यार कि मिल गए राघवेंद्र सर। ठीक है। <clears throat> पुलिस आ, महिला पुलिस स्वयं सेवी को अपनाने वाला पहला राज्य कौन बना है? हरियाणा, पंजाब, केरल और नागालैंड। मतलब स्वयंसेवी नहीं होते हैं जो आरएसएस में होते हैं, उनको आ, पुलिस में रखने की बात कही जा रही है, बेसिकली महिलाओं की ओर से, महिलाओं के लिए। बहुत बढ़िया बढ़िया बढ़िया, वेरी गुड, क्या बात है। तो करेक्ट और राइट आंसर क्या हो जाएगा? बोलो जल्दी से, हरियाणा सरकार। क्या हो जाएगा? हरियाणा सरकार। हरियाणा और पंजाब की राजधानी क्या है? तो कहोगे दोनों की कॉमन राजधानी है, नाम क्या है? चंडीगढ़। क्या नाम है जी? चंडीगढ़। ठीक। Kerala Thiruvananthapuram, Nagaland Kohima, Kohima. Clear. Next, गैर योजना खर्च का सबसे महत्वपूर्ण मद कौन सा है? रक्षा, उर्वरक सब्सिडी, ब्याज भुगतान और इनमें से कोई नहीं। नमस्कार नमस्कार सभी को नमस्ते है प्यारे बच्चे, सभी को नमस्कार है। सभी लोग आ जाइए, सभी लोग आ जाइए। सुकना लेक, सुकना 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 लेक जो है वो चंडीगढ़ में स्थित है। वेरी गुड, बढ़िया बढ़िया बढ़िया। बताइए इस सवाल का आंसर बताइए। गैर योजना खर्च, गैर योजना खर्च का मतलब है non planned expenditure. Non planned expenditure, देखो प्लान्ड डिफेंस में हमें कितना देना है, प्लान्ड है। फर्टिलाइजर्स में कितनी सब्सिडी जानी है, प्लान्ड है। लेकिन इंटरेस्ट कितना जाना है ये प्लान्ड नहीं होता, ब्याज प्लान्ड नहीं होता। आप लोन लेते हैं, लोन लेते हैं तो आपको पता होता है कि जब <laughs> इंटरेस्ट देना पड़ेगा तो कितना देना पड़ेगा, बोलो हाँ या ना। एग्जैक्ट अमाउंट कभी पता नहीं होता, कभी सात परसेंट, कभी वो बढ़ जाता है तो साढ़े सात परसेंट, कभी वो घट जाता है, तो कई बार फ्लोटिंग होता है, कई बार लॉक्ड होता है। तो करेक्ट और राइट आंसर क्या दोगे? ब्याज भुगतान। क्या दोगे? ब्याज भुगतान। नेक्स्ट आओ, दिफू दर्रा जो भारत और चीन और म्यांमार के रणनीतिक त्रिजंक्शन का निर्माण करता है, कहाँ स्थित है? दिफू दर्रा कहाँ है बताइए फटाक से। दिफू दर्रा कहाँ है? असम, सिक्किम, नागालैंड और अरुणाचल प्रदेश। जल्दी जल्दी से बताओ। और बाबू कई लोग अभी देख रहा हूं मैं, कितने लोग हैं? हाँ अभी बीस लोग हैं जिन्होंने लाइक वाला बटन नहीं दबाया। कौन है भैया? हैं बीस लोग ऐसे हैं लाइक नहीं किए हैं। जल्दी से मारो झम से लाइक, हाँ दबा करके चला करो बिल्कुल, याद रखिएगा और ध्यान रखिएगा। देखो अगर मैं बात करूं दिफू दर्रा, दिफू दर्रा पाया जाता है अरुणाचल प्रदेश में। अरुणाचल प्रदेश में है, इसे एक छोटी सी ट्रिक जानो, नहीं कहते हैं कई बार हम परेशान करता है तो कहते हैं धान बोए हो यार, तो बो दिया। क्या बो दिया? धान बो दिया, बो दिया। कहोगे ये कैसे लिखें? ऐसे लिखना है, ठीक है। बो मतलब क्या है गुरुजी? बो का मतलब है बोमडीला, बोमडीला दर्रा।
ठीक है, बोमडीला दर्रा। दी, दी का मतलब गुरुजी क्या है? तो आप समझदार हो तो जान ही गए होगे कि दी का मतलब क्या है, और नहीं समझ पाए तो समझ लो एकदम पगला हो। दीफू दर्रा, कौन सा दर्रा है? दीफू दर्रा। गुरुजी या का मतलब क्या है? यांग याप, यांग याप दर्रा। ये वो दर्रे हैं जो अरुणाचल प्रदेश में स्थित है, तीनों के तीनों। अब ऑप्शन में जो पूछा है वो भी पता चल गया, दो और पता चल गए। सिक्किम, जैसे आपकी नौकरी लग जाएगी तो आपके ऊपर आपके मम्मी पापा क्या करेंगे? नाज। ना से गुरुजी तो नाथुला, नाथुला पास कहो या दर्रा कहो। सर जा का मतलब जलेपला, हम्म जलेपला क्या है? दर्रा। कहाँ स्थित है? सिक्किम में स्थित है। बोलो याद रहेगा। तो नाथुला और जलेपला, क्लियर। नेक्स्ट आ जाओ। कह रहा है महात्मा गांधी ने निम्नलिखित अनुयायियों में से कौन एक पेशे से शिक्षक थे? जेबी कृपलानी साहब थे, <laughs> ब्रज किशोर प्रसाद थे, राजेंद्र प्रसाद और ए एन सिन्हा। बताइए फटाफट से। अच्छे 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 अच्छे, बहुत बढ़िया, वेरी गुड, बिल्कुल झमाझम आंसर आ रहा है भैया जी, बिल्कुल झमझम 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 करते हुए आंसर दे रहे हैं सभी प्यारे बच्चे। बताइए फटाफट से, what is the right answer. तो आप लोग याद रखिएगा जेबी कृपलानी साहब को, ये एक शिक्षक थे पेशे से, इस बात को याद रखें। किस वेद में वाराणसी को काशी कहा गया है? ऋग्वेद, यजुर्वेद, सामवेद, अथर्ववेद। सबसे प्राचीन वेद कौन सा है? यजुर्वेद है। तंत्र मंत्र, जादू टोना, प्रेम विवाह, राजकर्म, मातृ पूजा, काला जादू, वसीकरण, श्राप किसमें बताया गया है? जल्दी से बोलो। अथर्ववेद में। भारतीय संगीत का जनक कौन है? तो क्या बोलोगे? सामवेद है। यजुर्वेद को क्या कहते हैं? तो क्या बोलोगे? यजुर्वेद को क्या कहते हैं? तो बोलोगे गुरुजी यजुर्वेद को क्या कहते हैं? तो बताओ जल्दी से। इसे कहते हैं यज्ञ, जो यज्ञ के विधि विधान है, यज्ञ के जो विधि विधान है उनको बताया गया है, विधि विधान है उन्हें बताया गया है। बोलो बात क्लियर, मुद्दा क्लियर, फटाफट से बोलो। बहुत शानदार, very good very good very good. भैया जी एक बार सभी लोग दबा करके बताइएगा। अच्छा, वाराणसी को काशी कहाँ कहा गया है? तो ये याद रखिएगा ऋग्वेद में। किसमें बोला गया है? ऋग्वेद में। ठीक है, चलिए बहुत बढ़िया, आगे आ जाओ। कौन सी भारतीय एयरलाइंस उत्तरी ध्रुव के ऊपर से उड़ान भरने वाली पहली एयरलाइन बन गई है? ये सवाल आपके एग्जाम में आ चुका है, इंपॉर्टेंट फैक्ट है, याद रखिएगा। Jet Airways, Air India, Spice Jet या इंडिगो? फटाफट से बताओ, जल्दी से बोलो बाबू। और एक बार सभी लोग लाइक वाला बटन जो है ना झम से मारिए। तो करेक्ट और राइट आंसर क्या हो जाएगा? Air India. और अब एयर इंडिया किसने खरीद ली है? तो याद रखिएगा एयर इंडिया टाटा की हो गई है।
किसने अधिग्रहण कर लिया है? तो टाटा ने इसे ले लिया है, याद रखिएगा। राहुल भैया नमस्कार, नमस्कार बाबू, बहुत बहुत स्वागत है। चलिए, कह रहा है दिल्ली के किस सुल्तान को इतिहासकारों ने विरोधाभास या विरोधों का मिश्रण बताया? बलबन, इब्राहिम लोधी, अलाउद्दीन खिलजी और मोहम्मद बिन तुगलक, MBT। भैया जी बहुत प्यारे बच्चे, बहुत शानदार आंसर दे रहे हैं सभी प्यारे लोग। बस एक काम और करना है प्यारे बच्चों को कि जो लाइक वाला बटन है एक साथ झम से मारिएगा, है ना, क्योंकि लगभग 60-70 लोग लाइव हैं और जब 60 लोग लाइव हों तो यार कम से कम हाफ सेंचुरी तो बनती ही बनती है लाइक की भी। तो आप लोग हाफ सेंचुरी भी कराएंगे, फुल सेंचुरी भी कराएंगे, क्योंकि मुझे विश्वास है आप पर, हाँ या ना। तो जितने प्यारे साथी हैं एक बार लाइक ज़रूर कर दें। करेक्ट और राइट आंसर क्या दोगे? MBT, मोहम्मद बिन तुगलक। ये बड़ा ही पगला था, कहोगे क्यों? देखो इसके अंदर क्या था कि जब जनता दुख दुखी होती थी, इसकी प्रजा दुखी होती थी तो ये खुश रहता था, और जब प्रजा खुश रहती थी तो ये दुखी रहता था। इसी बात को बोला गया है विरोधाभास, है ना, विरोधों का मिश्रण। तो ये बहुत आदमी विरोधी था और जनता जो थी वो इसको चिट्ठी लिखती थी, खत लिखती थी और खत में खूब गालियां लिखा करती थी मोहम्मद बिन तुगलक के लिए। इसने इसी जिद के चक्कर में राजधानी को दिल्ली से देवगिरी भेज दिया था कि लोग परेशान होंगे, देवगिरी भेज दिया था और देवगिरी का नाम बदल दिया था, दौलताबाद कर दिया था। क्या कर दिया था? दौलताबाद कर दिया था। अब जैसे आप हो, आप लोग खूब खुश हो तो ठीक है, कोई दिक्कत नहीं, अब दुखी हो तो कोई समस्या है, है या नहीं? अब खूब खत लिखो नीतीश कुमार को, और नीतीश कुमार राजधानी बिहार की पटना से हटा करके कह दे अब बम्बई होगी, तो यार गलत हो गया ना। जो काम पटना में होता था वो अब बम्बई में होगा, तो कितनी दुख की बात हो गई है ना। तो ये समस्याएं थी। तो ये सब इस किसने किया था? MBT ने ही किया था। इसने एक काम सही किया था, एक कृषि विभाग बनाया था जिसका नाम था अमीर ए कोही। इसी को एक और नाम से जानते हैं, इसी को कहा गया है दीवान ए कोही, इसी को दीवान ए कोही कहा गया है। ये एक एग्रीकल्चर डिपार्टमेंट था। क्या था ये? ये एक एग्रीकल्चर डिपार्टमेंट था, याद रखिएगा। कहाँ गया भाई? ये क्या था बाबू? ये एक एग्रीकल्चर डिपार्टमेंट था, याद रखना, ठीक है, जो कृषि की देखभाल के लिए, कृषि को बेहतर करने के लिए लाया गया था, ठीक है। सौम्या सैनी, <clears throat> ठीक है ना। चलिए कोई बात नहीं, आप उसे बाद में भी पढ़ सकते हैं, वो बहुत बड़ा सब्जेक्ट तो ऐसा नहीं है, ठीक है, है ना, ऐसी कोई दिक्कत नहीं है, कोई परेशानी नहीं है। और फिर परिवर्तन तो रहेंगे ही रहेंगे बेटा, ठीक है, उसके लिए कुछ नहीं किया जा सकता सौम्या, है ना। अब ऐसा नहीं हो सकता कि हम टाइम बदल दें, ये पॉसिबल नहीं है। चार बजे ही रहेगा, आप बाद में देख लीजिएगा, कोई दिक्कत नहीं, ठीक है। हाँ देखो, आधुनिक भारतीय सर्कस का संस्थापक किसे माना जाता है? कल्लन गोपालन को, बाबूराव कदमी को, किलेरी कु नहीं कन्नान को और विष्णु पंत मोरेश्वर को। किसे मानते हैं बताइए? बीपीएससी का क्वेश्चन करवा दें, ठीक है, पॉलिटी के सारे क्वेश्चन लगवा देंगे, लगवा देंगे पॉलिटी के क्वेश्चन, ठीक है, हाँ ठीक। चलो तो करेक्ट और राइट आंसर क्या हो जाएगा? विष्णु पंत मोरेश्वर। नेक्स्ट आइए, भारत, जी हाँ, भारत के किस शहर में आपको टावर ऑफ साइलेंस मिलेगा? टावर ऑफ साइलेंस कहाँ है? दिल्ली में, मुंबई में, कलकत्ता में, चेन्नई में? बताइए फटाफट से कहाँ पर स्थित है, फटाफट से बताएं। बहुत बहुत धन्यवाद आप लोगों का कि हाफ सेंचुरी आपने लाइक्स की भी कर ली है, बहुत बढ़िया। <clears throat> चलिए तो करेक्ट और राइट आंसर क्या है? टावर ऑफ साइलेंस कहाँ पर है? तो आप बोलोगे मुंबई में स्थित है। अब तक कितनी बार राष्ट्रीय आपातकाल की उद्घोषणा राष्ट्रपति के द्वारा की जा चुकी है? दो बार, चार बार, तीन बार, पांच बार। कितने बार की गई है फटाफट से बताओ। सारा करा दें? अच्छा सारा यार एक्चुअली इस चैनल पे होता नहीं है, उसके वही समस्या है, ठीक है। चलिए देखते हैं, जितना हो पाएगा उतना तो करा ही देंगे। देखो चूंकि हम जो टेक्स्ट बुक में है, टेक्स्ट बुक में बीपीएससी बिल्कुल अलग चैनल ही है, टेक्स्ट बुक बीपीएससी के नाम से, ठीक है। तो बीपीएससी की सारी चीज़ें वहीं रहती हैं, है ना। ये तो ईश्वर का दिया हुआ एक आशीर्वाद है कि पॉलिटी और इकोनॉमिक्स से जो पढ़ाते हैं वो सब आ जाता है, है ना। ये तो एक ईश्वर का दिया हुआ आशीर्वाद है मेरे लिए, है ना। <laughs> जल्दी से बताओ तो आंसर क्या है? तीन बार, ठीक है, ये तो अभी बताया ही था। भारत में सबसे अधिक शाकाहारी राज्य कौन सा है? गुजरात, राजस्थान, तमिलनाडु और उड़ीसा। सबसे बड़ा शाकाहारी राज्य बताइए फटाफट से, जल्दी से बताइए शाकाहारी राज्य बाबू। बढ़िया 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 बढ़िया, बेहतरीन, बहुत अच्छे, वेरी गुड।
हाँ, यहाँ सबका अलग चैनल रहता है, यही समस्या है। ठीक है, चलिए करा देंगे, जितना हो जाएगा करा देंगे, परेशान ना हो। इसके पहले का थ्योरी मिल सकता है, हाँ यूट्यूब पे पड़ा हुआ है, जाओ, और मेरा एक प्लेलिस्ट बना है, मैं दिखा दूंगा। ज्योति जी प्लेलिस्ट दिखा दूंगा, आज क्लास के अंत में दिखा दूंगा, परेशान नहीं होइए, ठीक है। हाँ, राजस्थान सबसे बड़ा क्या है, शाकाहारी राज्य है। भारत के कौन से दो राज्य खनिज के लिए या खनिज तेल के लिए अग्रणी उत्पादक हैं? राजस्थान, गुजरात, महाराष्ट्र, गोवा, उड़ीसा, बिहार, असम, गुजरात। बताइए जल्दी से बताओ। हम्म बोलो जल्दी से बाबू। तो करेक्ट और राइट आंसर क्या है? असम में होता है खूब और गुजरात में होता है। अब अपने बिहार में तो है नहीं तो गड़बड़ हो गया, गोवा में भी नहीं है तो भी गड़बड़, राजस्थान में भी नहीं तो भी गड़बड़। ठीक है, हमने उनको ले लिया जिनको नहीं है। राजस्थान में तो कभी सुने नहीं इतना ज़्यादा कि तेल निकला, गोवा में भी नहीं सुने, बिहार में भी अपने नहीं सुने, लेकिन असम और गुजरात बहुत फेमस है। ठीक है, चलो। गंगा नदी डॉल्फिन की आधिकारिक तौर पर खोज कब की गई थी? 1801, 1846, 1892 और 1923। कब की गई थी बताइए? बहुत बढ़िया। तो याद रखिए गंगा नदी डॉल्फिन की खोज की गई थी 1801 में। कब की गई थी बाबू? गंगा नदी डॉल्फिन की खोज की गई थी 1801 में। 1923 में आप सभी लोग जानते हैं क्या हुआ था, बोलो। स्व स्वराज स्वराज पार्टी का गठन किया गया था। कहाँ पर? तो आप कहोगे इलाहाबाद में। इलाहाबाद में किसने किया था? Motilal Nehru, Vitthal Bhai Patel, Chittaranjan Das and many more people is there, है ना। बहुत सारे लोग थे, इस बात को याद रखिए। कांग्रेस से अलग पार्टी बनाई गई थी, स्वराज पार्टी। भारत का सबसे बड़ा हॉकी स्टेडियम किस राज्य में बनाया जाएगा? पंजाब में, उड़ीसा में, केरल में या मध्य प्रदेश में? बताइए। हाँ बहुत बढ़िया। राष्ट्रीय घोषित हुआ था 2008 में, राष्ट्रीय घोषित हुआ था 2007 नहीं 8 में। ठीक है, तो करेक्ट और राइट आंसर क्या हो जाएगा? उड़ीसा में बनाया जाएगा हॉकी का सबसे बड़ा स्टेडियम। ठीक है, और अभी विश्व कप भी हुआ था, बोलो हॉकी का विश्व कप हुआ था अभी 2023, कौन जीता जल्दी से बताओ, कौन जीता था? जर्मनी या बेल्जियम? बताओ फटाक से। भारत में कौन सा राज्य काली मिर्च का सबसे बड़ा उत्पादक है? हम्म जल्दी से बोलो। अभी उड़ीसा में ही तो हुआ था हॉकी वर्ल्ड कप, भूल गए? अरे पगला। हम्म कौन जीता?
याद आ जाए तो बता देना। जर्मनी जीता था, बेल्जियम हारा था, एक जीता है एक हारा है। तमिलनाडु, आंध्र प्रदेश, केरल और मेघालय। तो काली मिर्च कहाँ होती है? केरल में होती है। काली मिर्च कहाँ होती है? केरल, केरल, केरल में होती है। ठीक है, नेक्स्ट आओ। कह रहा है संविधान, भारतीय संविधान के अनुच्छेद 370 को कब हटाया गया? कब हटाया गया था बताइए? 370। <laughs> नेहा बहुत अच्छे, बहुत अच्छे, वेरी गुड। भैया जी सभी लोग एक बार लाइक और शेयर जरूर करते रहें, है ना, लाइक और शेयर जरूर करते रहें, बहुत बेहतर, बहुत प्यारे बच्चे, बढ़िया। करेक्ट और राइट आंसर क्या हो जाएगा बताइए? 5 अगस्त 2019, 5 अगस्त 2019, क्योंकि 2019 कोई है ही नहीं कहीं ऑप्शन, 5 अगस्त तो हर जगह है। क्लियर? बोलो हाँ या ना। ठीक, सेम भैया बहुत बहुत स्वागत है, नमस्कार नमस्कार। भारतीय विदेशी व्यापार संस्थान कहाँ स्थित है? हैदराबाद, मुंबई, नई दिल्ली और अहमदाबाद। बताइए कहाँ पर स्थित है? लागू 31 अक्टूबर से हुआ था और 31 अक्टूबर से कई सारी चीज़ें आई थी, क्योंकि इससे पहले आप जम्मू कश्मीर में निवास भी नहीं कर सकते थे। आप जम्मू कश्मीर में घर बना लीजिए जा करके, कोई टेंशन नहीं अब, पर पहले ऐसा नहीं था। ठीक है, कहाँ स्थित है भारतीय विदेशी व्यापार? तो आप कहोगे नई दिल्ली में। कहाँ स्थित है बाबू? तो आप कहेंगे नई दिल्ली में। भारत में जिला कलेक्टर का कार्यालय किस वर्ष बनाया गया? 1772 में, 1774 में, 1775 में, 1778 में। कब बनाया गया फटाफट से बताइए। जिला कलेक्टर का जो कार्यालय है वो किस वर्ष बनाया गया था, आप सभी बच्चों को बताना है। बोलिए फटाफट से बताओ किस वर्ष बनाया गया था। तो याद रखिएगा और ध्यान रखिएगा, ये लॉर्ड कॉर्नवालिस ने बनाया था। किसने बनाया था? लॉर्ड कॉर्नवालिस के टाइम पर, लॉर्ड कॉर्नवालिस के टाइम पर बनाया गया था। ठीक है, याद रहेगा। इसी ने थाने बनाए थे, थाने में दरोगा और सिपाही होगा, इसी ने ही ये रणनीति लागू की थी। ठीक, इसी वजह से तो लॉर्ड कॉर्नवालिस को भारतीय नागरिक नागरिक सेवा का सेवा का जनक कहा जाता है, जनक कहा जाता है।
क्या कहा जाता है? जनक कहा जाता है। कह रहा है हाल ही में सुप्रीम कोर्ट में नौ जजों ने एक साथ शपथ ग्रहण की है। अब न्यायालय में कुल कितने जजों की संख्या बढ़कर हो गई है? तैंतीस, छत्तीस, उनतालीस और इकतालीस। जल्दी से बताओ, फटाफट से बताओ। हम्म, बहुत अच्छे। करेक्ट और राइट आंसर क्या हो जाएगा? सुप्रीम कोर्ट में अधिकतर जज कितने हो सकते हैं? थर्टी थ्री। एक चीफ जस्टिस होता है, एक कौन है? चीफ जस्टिस है। कौन है इस टाइम पर? और थर्टी थ्री अदर जजेस हैं, अदर जजेस। चीफ जस्टिस कौन है? डी वाई चंद्रचूड़, चंद्रचूड़। ठीक है, याद रहेगा। नेक्स्ट आओ, कौन से नंबर के हैं? तो याद रखिएगा पचासवें नंबर के हैं। कौन से नंबर के हैं? पचासवें नंबर के हैं। नेक्स्ट आइए, किस एक प्रतिहार राजा ने सिंध से एक अरब आक्रमणकारी को खदेड़ दिया था? रामभद्र ने, वत्सराज ने, नागभट्ट प्रथम और देवराज ने। फटाफट से बताओ। बढ़िया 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 बढ़िया, बिल्कुल सही आंसर, वेरी गुड बच्चे, वेरी गुड। तो करेक्ट और राइट आंसर आप लोग क्या देंगे? नागभट्ट प्रथम थे, इन्होंने खदेड़ा था किसे? अरब आक्रमणकारी को। किसे? अरब आक्रमणकारी को। ठीक है, बढ़िया बढ़िया। नेक्स्ट आ जाओ। उत्तर भारत का एकमात्र किला जो पानी से घिरा हुआ है, गागरोन फोर्ट, चित्तौड़गढ़ का फोर्ट, आमेर फोर्ट और जैसलमेर फोर्ट। देखो ये तीनों के तीनों ऐसे फोर्ट हैं जो पानी से घिरे नहीं हैं, चारों तरफ पानी से नहीं घिरे हैं। अब स्थिति ऐसी नहीं है, लेकिन गागरोन फोर्ट जो है वो आज भी पानी से चारों ओर से घिरा हुआ है। अब आप समझ सकते हैं उस जमाने में राजा महाराजा अपने फोर्ट इतने आ, मजबूत बनवाते थे कि उसमें एंट्री करना मुश्किल होता था लोगों को, एंट्री करना, और ऐसी ऊंची ऊंची पहाड़ियों पर बनवाते थे, है ना। और आजकल तो मान लीजिए अलग ही बात है, आजकल तो फोर्ट हैं ही नहीं लोगों के। थार मरुस्थल विश्व का डैश डैश सबसे बड़ा मरुस्थल है। कौन से नंबर का विश्व का मरुस्थल है? वैसे विश्व का सबसे बड़ा मरुस्थल तो सहारा है, आपको भी पता है, है ना, जिसका क्षेत्रफल चौरासी लाख वर्ग किलोमीटर है। तो थार मरुस्थल किस नंबर पर आता है आपको बताना है। चौदहवें नंबर पर है, सोलहवें नंबर पर है, अठारहवें नंबर पर है या सत्रहवें नंबर पर है? बताइए फटाफट से किस नंबर पर है, जल्दी से बताएं।
करेक्ट और राइट आंसर क्या हो जाएगा? सत्रहवें नंबर पर स्थित है। थार मरुस्थल कहाँ है? तो आप कहोगे इंडिया में है। इंडिया में किस स्टेट में फैला हुआ है और कितना हिस्सा है? दो तिहाई हिस्सा इंडिया में है। किस स्टेट में? तो आप कहोगे राजस्थान में। और हिस्सा कहाँ है? तो पाकिस्तान में। कहाँ पर? पाकिस्तान में। ठीक है, बोलो हाँ या ना? हम्म, नहीं, एशिया में तो बहुत मरुस्थल है। गोबी मरुस्थल भी एशिया में ही पाया जाता है। गोबी मरुस्थल भी तो एशिया में ही है। हाँ भाई, अगर चाइना और मंगोलिया में है तो एशिया में ही हुआ ना। हाँ है जी। हाँ, तकला माकन ये भी तो मरुस्थल है, ये चाइना में ही तो स्थित है, सिकियांग प्रोविंस में। बोलो। चलो, करंट अफेयर यहाँ से शुरू हो रहा है। कुछ बातें करंट की भी हैं। किस देश ने हाल ही में सौर अंतर्राष्ट्रीय सौर गठबंधन फ्रेमवर्क समझौते पर हस्ताक्षर किए हैं? वियतनाम, उरुग्वे, कांगो और केन्या। ये सवाल मोस्ट इंपॉर्टेंट है, जवान पे रट लो। तो इंटरनेशनल सोलर सोलर अलायंस में किसने किया है? कांगो ने एंट्री की है, याद रखिएगा। और इंटरनेशनल सोलर अलायंस का हेडक्वार्टर कहाँ पर है? बहुत बार मैंने आपको बताया है, गुरुग्राम। क्या है? गुरुग्राम। बोलो बात क्लियर। क्या है बाबू? गुरुग्राम। नेक्स्ट आओ, हाल ही में किसने खेलो इंडिया यूथ गेम में वाटर स्पोर्ट्स में चार स्वर्ण पदक जीते हैं? महाराष्ट्र ने, मध्य प्रदेश, राजस्थान, इनमें से कोई नहीं। किसने जीते हैं फटाफट से बताओ। करंट अफेयर आपको रिवीजन से आएगा और रिवीजन मैं आपको कराता रहूंगा, ठीक है, बिल्कुल टेंशन नहीं लीजिए। छः महीने का करंट अफेयर बिल्कुल रिवीजन कराता रहूंगा, रट जाएगा। करेक्ट और राइट आंसर क्या होगा? मध्य प्रदेश। खेलो इंडिया को कितने मिले हैं? चार वाटर स्पोर्ट्स में। हाल ही में याया त्सो को किस राज्य का पहला जैविक या सॉरी पहला जैव विविधता स्थल बनाया है या बनाया जाएगा? कहाँ स्थित है? मणिपुर, सिक्किम, लद्दाख और अरुणाचल प्रदेश। काफ़ी इंपॉर्टेंट है क्योंकि पहला राज्य क्या, पहला केंद्र शासित प्रदेश है ये, ठीक है, याद रखिएगा। क्या होगा? Ladakh will be the right answer. क्या होगा? Ladakh will be the right answer of the question. Very good. Next आइए, हाल ही में जी ट्वेंटी रोजगार कार्य समूह की बैठक किस शहर में आयोजित की जाएगी? इंपॉर्टेंट पॉइंट है, जी ट्वेंटी से रिलेटेड है और रोजगार कार्य की बात हो रही है, कार्य समूह की। मुंबई, कोलकाता, जोधपुर और इनमें से कोई नहीं। बताएं फटाफट से।
और स्क्रीन पर लगभग अभी दस लोग ऐसे हैं जिन्होंने लाइक वाला बटन नहीं दबाया है और बाकी सभी लोगों ने लाइक कर दिया है। बहुत बहुत तहे दिल से बहुत बहुत शुक्रिया आप सभी प्यारे दोस्तों का, आप सभी प्यारे साथियों का बहुत बहुत शुक्रिया, है ना। सेशन को ऐसे ही आप सभी लोग सेशन को क्या किया करिए भैया, शेयर करते रहा करिए, ठीक है ना। जितने प्यारे बच्चे हैं, जितने प्यारे साथी हैं, तो मुझे भी अच्छा लगता रहेगा, ठीक है। फटाफट से बताओ, जोधपुर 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 जोधपुर। चलिए बहुत बढ़िया। आगे कह रहा है, हाल ही में फेम योजना के तहत इलेक्ट्रिक वाहनों की बिक्री में कौन राज्य शीर्ष पर रहा है? गुजरात, महाराष्ट्र, कर्नाटक और तमिलनाडु। बताइए फटाफट से बोलो। इलेक्ट्रॉनिक जो वाहन है, जो इलेक्ट्रिक वाहन है, उसकी बिक्री पर शीर्ष पर कौन रहा है? तो आप बोलोगे महाराष्ट्र रहा है। कौन सा रहा है बाबू? महाराष्ट्र रहा है, इस बात को याद रखिएगा। हाल ही में किसने जसीडीह में इफ्को नैनो यूरिया तरल उर्वरक संयंत्र की आधारशिला रखी है? ये सवाल मैंने आपको दिया था शायद कल होमवर्क के लिए, लेकिन आप लोगों ने आंसर दिया या नहीं दिया पता नहीं। विवेक सिंह चौहान भैया बहुत बहुत स्वागत है, जय हिंद बाबू, जय हिंद। दो बार दबाए हो ना सुपर कूल, इसीलिए तो वो हुआ नहीं है, एक बार दबा दो और हो जाएगा, ठीक है। <laughs> जय हिंद, जय हिंद, जय हिंद। जो भी प्यारे बच्चे ऐसे हों जिन्होंने अभी तक सेशन को लाइक और शेयर ना किया हो, वो शेयर भी कर देंगे, लाइक भी कर देंगे और सब्सक्राइब कर लेंगे <clears throat> super coaching Bihar by Testbook को। ये है वो टेलीग्राम जिससे आप सभी को जुड़ना है, जीके बाय राघव सर। ये है वो टेलीग्राम जिससे आपको जुड़ना है, जीके बाय राघव सर, ठीक है। सभी लोग इस टेलीग्राम से जुड़ जाएं, पीडीएफ यहीं मिलेगा। कह रहा है हाल ही में ल्यूमिनस द्वारा भारत की पहली हरित ऊर्जा आधारित सौर पैनल फैक्ट्री किस राज्य में बनाई जाएगी? बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, बहुत इंपॉर्टेंट, एग्जाम में बन सकता है, पूरे पूरे चांसेस हैं। आराम से क्वेश्चन को पढ़िए फिर बताइए। चलिए बढ़िया बढ़िया बढ़िया, बेहतर बेहतर। केरल नहीं होगा यार, तुम जबरदस्ती केरल चले जा रहे हो, हैं? हम्म, जल्दी से बताओ, ये क्वेश्चन मोस्ट इंपॉर्टेंट है, याद रखिएगा। Uttarakhand will be the right answer. कहाँ बनाया जाएगा? उत्तराखंड में बनाया जाएगा, ठीक है। हाल ही में किस देश ने अपनी करेंसी से ब्रिटिश राजाशाही की तस्वीरें हटाने की घोषणा की है? मोस्ट इंपॉर्टेंट सवाल, कोई भी सवाल ऐसा नहीं है जो फर्जी वाला लगाया गया हो, ठीक है। फ्रांस, ऑस्ट्रेलिया, स्पेन और मलेशिया। बताइए, फ्रांस, फ्रांस, ऑस्ट्रेलिया, स्पेन और मलेशिया, फटाफट से बोलो। अभय पटेल तुम बड़े पीछे चल रहे हो, थोड़े आगे आ जाओ, लाइव सेशन चल रहा है। हाँ थोड़े आगे आ जाओ, क्योंकि तुम जो आंसर दे रहे हो वो आंसर सारा पीछे का कोई क्वेश्चन का आंसर दे रहे हो, ठीक है। जल्दी से बताओ, तो करेक्ट और राइट आंसर क्या हो जाएगा? ऑस्ट्रेलिया।
ऑस्ट्रेलिया भी तो गुलाम था, हम्म, वो भी आज़ाद हुआ है, ठीक है, तो वो भी कह रहा है कि हम हटा देंगे सब, ठीक है, गुलामियत की जितनी निशानियां हैं। कह रहा हाल ही में जाग्रेब ओपन 2023 में भारतीय पहलवान अमन सहरावत ने कौन सा पदक जीता है? स्वर्ण पदक, कांस्य पदक, रजत पदक और इनमें से कोई नहीं। बताइए कौन सा पदक जीता है, सभी को बताना है। बोलो भाई। बहुत बढ़िया, तो करेक्ट और राइट आंसर क्या हो जाएगा? आप कहोगे ब्रॉन्ज, कांस्य पदक जीता है। कौन सा पदक? कांस्य पदक जीता है। हाल ही में आईएमएफ ने किस देश के लिए 4.7 अरब डॉलर के सहायता पैकेज को मंजूरी दी है? आईएमएफ मतलब क्या हुआ? International monetary fund. IMF का मतलब क्या है? इंटरनेशनल मॉनेटरी फंड, ठीक है, अंतरराष्ट्रीय मुद्रा कोष कहते हैं हिंदी में। इसका हेडक्वार्टर क्या है पता है आपको? वॉशिंगटन डीसी, वॉशिंगटन डीसी, ठीक है, क्या है? Washington DC. तो किसको दिया है? बांग्लादेश, नेपाल, श्रीलंका और इनमें से कोई नहीं। अब आप सोच रहे होंगे कोई नेपाल कहेगा, कोई श्रीलंका ही कह देगा, लेकिन ना नेपाल है ना श्रीलंका है। आंसर will be क्या? बांग्लादेश। क्या है आंसर? बांग्लादेश को दिया गया है, इस बात को याद रखिएगा। बोलो बात क्लियर? बहुत बढ़िया। शेख हसीना बांग्लादेश की क्या है? प्रधानमंत्री है। शेख हसीना क्या है? बांग्लादेश की प्रधानमंत्री है, पीएम है। कहाँ की? याद रखो बांग्लादेश की, बांग्लादेश की, ठीक है। नेक्स्ट आइए, ये वो क्वेश्चन था। और जितने प्यारे साथी हैं अभी भी मैं बता दूं, अगर आप में से कोई भी ऐसा बच्चा है जो टेलीग्राम से नहीं जुड़ा मेरे जीके बाय राघव सर, तो वो सब जुड़ जाएंगे, ठीक है। राघव सर ऊपर लिखा है, ठीक है, अब आपको याद रखना है, ठीक, यहाँ पर जो लिखा रहेगा वो है, ठीक है। आप सभी लोग जुड़ जाएंगे जो नहीं जुड़ा है फट से, और अपने साथ में तीन लोगों को और जोड़ेंगे। अब देखो भैया, चल रहा है मोहब्बत का सप्ताह, तो किसी को किसी से प्यार हो गया है ना, किसी ने किसी को प्रपोज कर दिया है ना, बोलो हाँ या ना। तो जिसको जो मिल गया हो तो ठीक है, नहीं मिला कोई बात नहीं, जाने से पहले लाइक वाला बटन जरूर दबा लेंगे। तो तेरह तारीख और चौदह तारीख को सिलेक्शन से प्यार सेल चल रही है, जिसमें आप सभी प्यारे दोस्तों के लिए, आप सभी प्यारे साथियों के लिए बिहार दरोगा का जो बैच है, बिहार दरोगा का जो बैच है वो मात्र और मात्र दो सौ उनहत्तर रुपये में है तीन महीने के लिए। तो तीन महीने में तैयारी तो पूरी हो जाएगी, फिर रिवीजन रिवीजन रिवीजन, बोलो हाँ या ना। इसके लिए कूपन कोड इस्तेमाल करेंगे आप राघव। और इसमें एनरोल कैसे हो पाएंगे, कहाँ पर हो पाएंगे, तो एनरोल होने का जो स्थान है मेरे भाई वो है testbook डॉट कॉम पर जा कर के, ठीक है, बिहार स्टेट एग्ज़ाम में जा कर के एनरोल हो पाओगे, या दूसरा स्थान है टेस्टबुक ऐप से, टेस्टबुक ऐप से हो पाओगे। क्लियर? फटाफट से बता दो, क्लियर बात मेरे दोस्तों, जल्दी से बोलो, ठीक। ग्रैब कर लो, अपॉर्चुनिटी बहुत शानदार है। इसमें मॉक टेस्ट भी है, तीन महीने के लिए देख रहे हो ना, मॉक टेस्ट भी मिलेगा, क्लास भी मिलेगी, पीडीएफ भी मिलेगा, सब कुछ है, ठीक है। इतने सस्ते में कहीं नहीं मिलता है, याद रखिएगा। इतने में लोग क्या देते हैं, टेस्ट सीरीज देते हैं, ठीक है। ये Bihar Civil Court का है, क्लर्क, स्टेनोग्राफर है ना, कोर्ट रीडर, प्यून सारे। टू सिक्सटी नाइन तीन महीने, जिसमें क्लास भी रहेगी, पीडीएफ भी रहेगी, कॉन्सेप्ट लॉजिक भी रहेंगे, ट्रिक्स भी रहेगी और फ्री में मॉक टेस्ट भी रहेगा तीन महीने तक। कूपन कोड क्या लगाना है, राघव, R A G H A V। याद रखिए, रघुपति राघव राजा राम पतित पावन सीताराम। जाइए और इसे ग्रैब कर लीजिए, क्योंकि ये आज और कल ही है, इस बात को याद रखिएगा। कहाँ से एनरोल करेंगे, testbook डॉट कॉम से। कह दो सर यहाँ से ना हुआ तो फिर टेस्टबुक ऐप से कर सकते हो, ऐप को भी डाउनलोड कर लो, ठीक है, उससे भी कर सकते हो। क्लियर बात? बाकी की मुलाकातें हम लोग करते रहेंगे, मिलते रहेंगे। रात नौ बजे कोई भी नहीं भूलेगा, रात नौ बजे, ठीक है, ठीक है। <laughs> याद रखो, रात नौ बजे क्लास करेंगे, Bihar Police, दरोगा, सिपाही, कांस्टेबल, मद निषेध सिपाही और फायरमैन। तब तक के लिए आपसे मैं चाहूँगा अलविदा। आप सभी प्यारे दोस्तों का बहुत बहुत शुक्रिया, बहुत बहुत धन्यवाद आप सभी प्यारे दोस्तों का सेशन में जुड़ने के लिए। एक बार फिर से thank you so much. Ram Ram, Radhe Radhe, सत श्री अकाल, आदाब, जय हिंद, हर हर महादेव बाबू। Thank you so much आप सभी का।